हेलो Namaskar doston, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Helping Abhi। सबसे पहले मैं बोल देना चाहता हूं कि जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है रेड, उसे आप क्लिक करें। उसके बाद आप जो घंटी है उसे दबा दें तो आपको डायरेक्ट ईमेल नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब सीधा पॉइंट पे आते हैं। कल मैंने एक Upwork से रिलेटेड QNA का आपसे सवाल जवाब जो होता है, मैंने उस पर कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स करने की कोशिश की, फिर भी क्या है कि उस पर काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं मतलब क्या बोलना चाहता हूँ, एक जो सबसे पहले कॉमन प्रॉब्लम है ना, वो प्रॉब्लम हो रही है कि Upwork की जो प्रोफाइल है वो अप्रूव नहीं हो रही है। तो मतलब क्या दिल इतना ज़्यादा मेरा एकदम बिल्कुल अजीब से मतलब कर रहा है कि आप लोगों को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। और जस्ट ये ऐसा हो रहा है ना कि मतलब मैं भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि आप लोगों के साथ ऐसा मतलब होगा, अचानक इतने ज़्यादा ही मतलब लोग रजिस्टर करेंगे। और एक्चुअली बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है फ्रीलांसिंग के लिए ना, तो वहाँ पर वो बिल्कुल इसको सिक्योरिटी चेक के लिए या फिर क्लीन रखने के लिए वो ज़्यादा फ्रीलांसर्स अभी मतलब क्या कर रहा हूँ, होल्ड पे रखे हुए हैं। मैं इसके लिए क्या कर रहा हूँ, आप लोग इतने क्वेश्चंस कर रहे हैं तो मैं तो बहुत का बाय रिटर्न जवाब दे दिया हूँ, तो मैं उनका जवाब दूंगा जो कि मैं लिख करके नहीं दे पाया हूँ, और जिनका मैं लिख के दिया हूँ तो आप वो आंसर्स नीचे चेक कर लें, पिछले जो वीडियो मैंने पोस्ट किया था, ठीक है। तो मतलब दिल बिल्कुल रोता है मेरा कि मतलब आप लोग के लिए मैं मतलब क्या बताऊँ, ये सवाल मतलब सारे सवाल आ रहे हैं। मतलब तो रात भर मैंने वो Upwork की कम्युनिटी जो वहाँ पे फोरम है, मैं वहाँ पर गया, चैट किया, काफ़ी एडमिन वगैरह से भी मैं वहाँ पर पूछ रहा हूँ, तो सब लोग वही कह रहे हैं जो मैंने ऑलरेडी कहा कि अप्रूव नहीं होने का एक ही कारण है कि बहुत ज़्यादा बल्क में जो है ना वो लोग रजिस्टर कर रहे हैं, और उस कारण क्या हो रहा है कि बहुत लोग सेम स्किल टेस्ट है, तो सेम स्किल टेस्ट में क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा लोग हो जाने के कारण, और क्या होता है वो इसलिए ऐसा कर रहे हैं कि वो लोग बोलते हैं कि आ, हमारी डिस्कशन हुई तो बोले कि जो फ्रीलांसर का और जो क्लाइंट का जो एक रेशियो होता है, मान लीजिए कि वो लोग एक मेंटेन किए हैं कि एक क्लाइंट पे वो लोग मान के चलते हैं कि फिफ्टी जो है फ्रीलांसर्स को रखना है एक स्किल्स में, तो ये जब तक वहाँ पे क्लाइंट नहीं बढ़ेंगे तब तक उस रेशियो से ये लोग फ्रीलांसर उस स्किल्स में नहीं बढ़ाते हैं। तो मैं बोला हूँ कि इसका तो एक्चुअली कोई उपाय है नहीं कि कैसे आप अप्रूव कर दो, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। आप वेट करो, और मैं कहता हूँ कि बेटर है कि आप जनरल वाला जो स्किल्स है ना वो बिल्कुल आप सेलेक्ट ना करो, एकदम जो डिफरेंट है थोड़ा आप मतलब ऐसा चूज कर लो ना, बहुत सारी कैटेगरी में है उसके मतलब ऐसे चले जाओ जो कि टेक्निकल वाला है वो ले लो। और जो आप स्किल्स लेते हो उस स्किल्स के हिसाब से आप जो प्रोफाइल जो मतलब डिस्क्रिप्शन लिखते हो ना वो होना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग कहते हैं कि स्किल्स चेंज कर दिया डिस्क्रिप्शन कुछ और है, वो तो ऐसा ही अप्रूव नहीं होगा। तो ये ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि आप स्किल्स के हिसाब से डिस्क्रिप्शन लो, आप रीसबमिट करो, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन क्या करूँ मैं, आई एम रियली सॉरी कि आप लोग को इतनी मतलब फेस प्रॉब्लम कर रही है, हो रही है। फिर भी अगर ये Upwork नहीं है, थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको मैं फिर बोलता हूँ कि भाई मैं जल्द वीडियो बनाऊंगा, तो आप लोग काइंडली करके फाइवर जो है F I V R R जो है फाइवर डॉट कॉम, आप उस पर जाके रजिस्टर कर लो। और बहुत लोगों को प्रॉब्लम होगी गिग्स बनाने में वहाँ पर, तो मैं वीडियो लाऊंगा, तो आप प्लीज़ वीडियो वॉच करते रहो। और जो उससे आसान है एक पीपल पर आवर, आप वहाँ पे चले जाओ, गुरु डॉट कॉम पे चले जाओ। और मैं एक बताना चाहता हूँ, गो लेंस G O L A N C dot com करके है, आप वहाँ पे चले जाओ, उस पर भी आप रजिस्टर करके देखो, अगर हो जाता है तो वहाँ पर एक बार ट्राई करो आप। चलो ठीक है, तो फिर मैं डायरेक्ट कुछ क्वेश्चंस पे जाता हूँ जो कल वीडियोस में कुछ जिन्होंने पोस्ट किया है। तो अतुल जी वही बोलते हैं कि प्रोफाइल नहीं हो रहा है, तो वो तो सवाल आपका जवाब आपका मिल गया। नो एवरीथिंग बोलते हैं कि सेव बटन पर क्लिक नहीं हो रहा है, जस्ट ये इसलिए ऐसा हो रहा है क्योंकि वो आपका अभी तक अप्रूव नहीं हुआ है, ठीक है। एक है वायरल हॉट वीडियोस है, उनका कहना है अच्छा सर अगर वर्क करते हैं तो पैसा कैसे मिलेगा, मीन्स इसमें वर्क करने देंगे तो वो पैसा देगा या नहीं। तो मैं आपको क्लियर करना कर देना चाहता हूं कि बिल्कुल ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। तो जैसे आपका अकाउंट अप्रूव होता है तो आप क्या करेंगे कि आपका जो सबमिट जो करते हैं, तो मान लीजिए आपको क्लाइंट की तरफ से जो भी आपका मैसेज आता है, अगर वो ओके कर जाते हैं किसी भी जॉब के रिलेटेड, तो वो सारा डिस्कस हो जाता है, ठीक है। तो जैसे डिस्कस होता है तो एट एनी कॉस्ट आप काम स्टार्ट बिल्कुल नहीं करेंगे जब तक कि वो थ्रू प्रॉपर चैनल एक ऑफर भेजेंगे, ठीक है। वो ऑफर की तरह जैसे आप वो ऑफर भेजेंगे तो उसमें क्या होता है कि जितना अगर पच्चीस डॉलर या पचास डॉलर का है तो वो तुरंत क्लाइंट के अकाउंट से एक स्क्रो का अकाउंट बनाया है Upwork ने सेफ्टी पर्पज से, तो वो उसमें उनको जमा करना पड़ता है और वो ऑफर भेजेंगे। जैसे वो आपके पास ऑफर भेजेंगे तो वो ऑफर आपको एक्सेप्ट करना पड़ता है, उसमें वो टर्म्स कंडीशन होता है, आपको इतने दिनों में आपने जो बात की है आपको वो वर्क आपको करके देना होता है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ कि क्लाइंट के जो क्रेडिट कार्ड वगैरह जो भी हैं, जैसे पे करते हैं चाहे पेपर से पे करते हैं, वो करके स्क्रो में आ जाएगा। यानी वो ऐसा अकाउंट है स्क्रो जो कि वो बीच में रहता है, ना तो वो अब क्लाइंट के पास जाएगा ना ही फ्रीलांसर के पास जाएगा। आपका आपने एक्सेप्ट किया वर्क, आपने अगर बिफोर डेडलाइन दे दिया, इट्स ओके. सॉरी थोड़ा सा ओके, तो क्या है कि आप जैसे आप ऑफर एक्सेप्ट करते हो उसके बाद मान लियो आप तुरंत आप वर्क कर लिए, कोई बात नहीं है, वर्क किए और वर्क का सबमिट आता है, वहां पर आप जाओगे, सबमिट बटन आएगा तो वहां पर जाओगे, डॉक्यूमेंट जो भी है आप डॉक्यूमेंट डाल दोगे। जैसे आप डॉक्यूमेंट डाल दोगे तो उसके बाद वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है ना, वो रिव्यू में चला जाता है। वहां पर एक रिव्यू का बटन होता है ऊपर में, वहां पर आपका दिखाया जाएगा कि रिव्यू हो रहा है, ठीक है। और क्लाइंट को तुरंत मैसेज चला जाता है, वो मतलब आपका देख लेंगे कि हाँ भाई सही है, या फिर कुछ बोलेंगे कि चलो इसमें कुछ अपडेट करने की ज़रूरत है, तो वो बोलेंगे कि आप इसको फिर से अपडेट करो, तो फिर आप इसको रीसबमिट कर दोगे। अगर आपका ये जो भी आपने कर, काम करके दिया अगर वो ओके है तो क्लाइंट क्या करेंगे, आपको उसी समय वो जो अकाउंट में जो पैसा है वो पैसा तुरंत रिलीज कर देंगे, ठीक है। उनको कुछ नहीं करना है, वो ऑलरेडी पैसा जो है वो जमा है, वो रिलीज कर देंगे, ठीक है। जैसे रिलीज करेंगे वो आपका Upwork अकाउंट में आ जाएगा। तब क्या होगा कि वो जो Upwork अकाउंट में आएगा उसको छह दिन का होल्ड पीरियड रहता है, वो छह दिन के बाद कंप्लीटली आपका अकाउंट में आप विड्रॉ के लिए लाइक हो जाएगा, ठीक है। छह दिन के बाद आप क्या कर सकते हो कि वो पैसा चाहे पेपल के थ्रू आप करो, चाहे फिर आप पेनीर के थ्रू करो, चाहे आप वायर ट्रांसफर करो। और अभी जस्ट दो दिन पहले एक न्यूज़ आया है कि वो लोकल बैंक ट्रांसफर जो है पहले दो डॉलर लेते थे, अब शायद उन्होंने एक डॉलर से कम पॉइंट नाइन नाइन शायद डॉलर उन्होंने रखा है लोकल बैंक ट्रांसफर के लिए। ये काफ़ी अच्छा न्यूज़ है, तो उस पर आप आराम से विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो शायद आपको ये सवाल का जवाब मिल गया। और कोई भी काम आपको बिल्कुल नहीं स्टार्ट करना है बिना किसी ऑफर एक्सेप्ट किए हुए। Upwork के बाहर अगर कोई बोले फ्री काम करने तो भी नहीं करना है। और आपको एक पैसा कहीं भी किसी को देने की जरूरत नहीं है, चाहे जो हो जाए, चाहे जो हो जाए, ठीक है। और मैं अगला सवाल लेता हूँ। टेकी इंडिया सर आप बताएं एक वर्क करके, आप समझ गया मैं, आपका सवाल है कि आप एक कर करके दिखाओ as a like a demo. तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, शायद वहाँ पर एक मैंने वीडियो अपलोड भी किया है इससे रिलेटेड, तो आप वहाँ देख लीजिए, अगर मैं चेक कर लूँगा तो आप शायद आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। और मैं ये भी अभी डिसाइड कर रहा हूँ कि इस पर एक पार्ट वाइज करके छोटा छोटा जो क्वेश्चन है ना उससे रिलेटेड मैं ट्यूटोरियल टाइप का इस पे बना दूं टोटल, कि किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं हो और सीधा वो जाके वीडियो वॉच कर ले। पता नहीं आप लोग तीनों पार्ट जा करके देखते हैं तो उसमें क्या मतलब आपको समझ में नहीं आ रहा है। खैर कोई बात नहीं, मैं अभी सोच रहा हूँ, ठीक है, मुझे जैसे टाइम मिलेगा तो मैं बिल्कुल कर दूंगा। वायरल हॉट वीडियो का भी सेम सवाल है कि अप्रूवल नहीं हो रहा है, तो आपका तो आंसर मिल चुका है।
फॉर यू ने बोला है कि सर यदि हम वर्क सबमिट करते हैं और क्लाइंट को अच्छा नहीं लगा तो उसका क्या इफेक्ट होगा और क्या उसका मतलब अकाउंट सस्पेंड होने का। तो मैं आपको बता दूँ, अगर सपोज that आपने जो वर्क लिया है Upwork पे और आपको किसी वजह से अगर आपने जो काम किया है वो अप टू द मार्क नहीं है क्लाइंट के हिसाब से और आप सबमिट करते हो तो आपका अकाउंट सस्पेंड नहीं होगा, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं होगा। उसमें ये हो सकता है कि क्लाइंट या तो आपको पैसा देने में आपको प्रॉब्लम करे, तो आपको क्या है कि उस कंडीशन में अगर कभी क्लाइंट अगर पैसा अगर नहीं देता है और वो स्क्रो में जमा है, जो कि आपको हमेशा ऐसा ही करना है कि आप इसको जब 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 फंडेड हो तभी आप ऑफर एक्सेप्ट करें, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आप Upwork के जो है कम्युनिटी गाइडलाइंस का जो भी है वहाँ पे हिसाब से आप जा करके क्लेम कर सकते हैं। बिल्कुल एक बटन है, आप क्लेम कीजिए और फिर वो रिव्यू पीरियड में जाएगा, Upwork वॉच करेगा कि हाँ भाई अगर वर्क आपने सही करके दिया है, जो भी दिया है, तो वो ऑटोमेटिकली आपका जो पैसा है आपको मिल जाएगा, वो क्लाइंट को नहीं मिलेगा अगर आपने सही काम किया है तो। अगर नहीं है तो क्लाइंट को आप बहुत पोलाइटली बोलो सर अगर नहीं हुआ तो फिर वो क्या करेंगे, या तो जो भी है उसका जितना परसेंट आपको लगता है वो कि वो पे कर देंगे। अगर फॉरेन क्लाइंट है तो बिलो डेफिनेटली कुछ पे करके आपको, अगर रेटिंग तो उनके ऊपर है, अगर रेटिंग अगर खराब दिया तो बैड इफेक्ट होगा आपके प्रोफाइल पर, अकाउंट सस्पेंड नहीं होगा इसमें, ठीक है। अकाउंट सस्पेंड उस कंडीशन में होता है आप एक से ज़्यादा अपने नाम पे अकाउंट बनाओगे या एक आईपी एड्रेस या एक सिस्टम से आप अगर करते हो तो प्रॉब्लम हो सकती है मे बी, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं कि Upwork पे टेस्ट कैसे पास करूं भाई, तो अगर आपने स्किल्स अपने यहाँ पर कोई चीज़ के पैसे नहीं मिलते हैं, आप अगर आप एक्सपर्ट हो, स्किल्स आपके अच्छे हैं तो आप समझ लो बहुत अच्छे पैसे कमा सकते हो, सोच भी नहीं सकते आप। लोग यहाँ पर एक एक अकाउंट खोल करके ना आज से तीन चार साल पहले से खोले हैं और उसके बाद वो, वो अभी वर्क लेके अच्छा प्रोफाइल बना करके एक एक कंपनी टाइप का खोल दिए हैं एक, और लोग को चला रहे हैं और वो ही हायर कर रहे हैं, बाहर से वर्क लेते हैं और खुद वो दूसरे को वर्क देते हैं। ऐसा है, मान लो समझ लो उनकी एक एक दिन की मतलब कि पाँच पाँच छः छः हज़ार डॉलर वो लोग अर्न करते हैं, वो बड़ी बड़ी कंपनी हो गई है वो लोग। एक ने पूछा है व्हाट इज, जिनका नाम है जबी इलियास, शायद मैं सॉरी नाम अगर गलत लूँ तो सॉरी इसके लिए। What is B W eight B N tax information. वो एक्चुअली क्या है कि नॉन यूएस वाले के लिए कि जो यूएस वाले होते हैं ना उनको टैक्स लग जाता है, थर्टी परसेंट लग जाता है, तो आपको ये फॉर्म भरना होता है तो आप फॉर्म भर लो, वो नॉन यूएस वाले के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। स्पीड रिकॉर्ड्स पूछते हैं कि भाई कितना परसेंट कंप्लीट होना चाहिए प्रोफाइल परसेंटेज आपका, ऐसा कुछ नहीं है, वो तो मैं बता रहा हूँ कि नाइन्टी परसेंट होगा तो आपके लिए अच्छा होगा, कम भी रहने पर एक्सेप्ट हो जाता है। बट अभी क्या है कि आपके आपने जो स्किल्स सेलेक्ट किया उसमें बहुत ज़्यादा फ्लडिंग हो चुकी है, इसके लिए वो थोड़ा दिन अभी होल्ड पे रखे हैं। जैसे वो थोड़ा वो क्लाइंट्स बढ़ेंगे उस स्किल्स हायर करने के लिए उस फील्ड में, तो आपको आपकी जो अप्रूवल हो जाएगी। जस्ट कीप पेशेंस। नी में टू ने बोला है कि जल्दी आपके एक लाख सब्सक्राइबर। चलो मैं अभी सब्सक्राइबर पे तो ध्यान ध्यान नहीं दे रहा हूँ मैं, मेरा जो मेन मोटो है वो है कि आप लोगों की हेल्प करना और जितनी पॉसिबल वे में होगा मैं आपका करूँगा। That's it my main motto. अगर मैं अगर हेल्प करूँगा तो ये सब चीज़ तो ऑटोमेटिक में मोड में चलता रहेगा। विवेक वीटी ने बोला है सर एक फ्रीलांसर ट्रेनिंग सीरीज चालू करें, तो बिल्कुल ये सुझाव आपका लगा है। मैंने पहले भी बोला है कि मुझे लगता है कि अब थ्रू प्रॉपर वाइज जो है कि पार्ट वाइज करके करना पड़ेगा, इंस्टेड ऑफ कि बड़ा बड़ा बनाने का, छोटा छोटा बनाने से सबको समझ में भी अच्छे से आ जाएगा। तो मैं सोच रहा हूँ, तो इस पर देखता हूँ, जैसे टाइम निकलता है मैं धीरे धीरे करूँगा। प्लीज़ आप लोग वीडियो वॉच करते रहें, आपको टाइम टू टाइम जो है मैं अपडेट करता रहूँगा। चलो ऑल इन वन ने लास्ट में अभी बोला है कि सर आपके हाथ में सिल्वर बटन। चलो वो तो जो है वो तो यूट्यूब की बात है, बटन वगैरह वो सब तो बहुत जब होगा तब देखा जाएगा। अभी क्या है कि आप लोगों की प्रायोरिटी पहले सॉल्व हो जाए। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि Upwork के बारे में तो प्लीज़ आप लोग वेट कर लें, थोड़ा वेट कर लें, बहुत ज़्यादा हिट्स हो, हो चुके हैं। और लिटरली मैं बता रहा हूँ कल तीन चार घंटे मैं रात में बिल्कुल वहाँ के Upwork के कम्युनिटी फोरम पे जो है मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रहे थे, चल रहा था। तो अभी सबके साथ ये प्रॉब्लम है और इंडिया से बहुत ज़्यादा हिट्स हो रही है जस्ट बिकॉज ऑफ पता नहीं ये वीडियो जो बिल्कुल इतना ज़्यादा एक ही दिन में मतलब आप बोलो कि पच्चीस तीस हज़ार व्यूज़ चले गए दो तीन दिन के अंदर में, तो बहुत ज़्यादा हो जाता है ना। तो सबके होंगे बट थोड़ा टाइम लगेगा। और मुझे नहीं लगता है कि अब कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस हैं क्योंकि ऑलरेडी सारे क्वेश्चंस का मैंने आंसर कर रखा है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं लास्ट में फिर से बोलना चाहता हूँ, प्लीज़ काइंडली करके आप सब्सक्राइब कर लें कि आपको अगले वीडियोस की डायरेक्ट ईमेल नोटिफिकेशन मिलेगी। तो घंटी का जो बटन है उसको आप दबाना ना भूलें। और वीडियो पसंद आए ना तो मारो लाइक, लाइक आप मारोगे जितना तो उतनी जो है कि ये वीडियो मतलब कि टॉप जो सर्च में जाएगी और मैक्सिमम लोगों तक पहुंचेगी। मेरा यही है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे ये इन्फॉर्मेशन। ये गलत चीज़ नहीं है, बिल्कुल जेन्युइन साइट है और बहुत ही अच्छा सोर्स है, बट आप लोग को पेशेंस थोड़ा करना रखना पड़ेगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही और जल्दी मैं आऊँगा नए वीडियो के साथ। और हो सकता है मैं थोड़ा सा दूसरी तरह के वीडियोस भी अभी लाऊंगा आप लोगों के लिए जो थोड़ा मोटिवेट आप लोग को करे। तो चलिए देखते हैं, बट अभी मैं कंसंट्रेट कर रहा हूँ इसी पे। थैंक्स।